नमस्कार। हमारा ये जो मन है ना, बड़ा चंचल होता है, हमें भटकाता ही रहता है। हम सोचते हैं कि हमने मन पर विजय प्राप्त कर ली है, लेकिन सच तो ये है कि सदियों से मन का हुक्म हम पर चलता रहता है। सच्चा विजयी वही है जिसने अपने मन को नियंत्रण में ले लिया हो, जिसने अपने मन पर विजय प्राप्त कर ली हो। हम सबने हरिण को दौड़ते हुए देखा है। कोई कह सकता है कि इतने तेज दौड़ने वाले हरिण को कोई जाल में फंसा सकता है? लेकिन वो फंसता है क्यों? संगीत सुनने के लोभ में। यह है उसकी कर्णेंद्रिय। आप देखेंगे कि जो पतंगा है दीपक के रूप पर मोहित हो जाता है और जल जाता है। जो मछली है वो जाल में फंस जाती है खाने के लोभ में, रसेंद्रिय। जो भंवरा है फूल की सुगंध से पुष्प कोष में बंद हो जाता है और अपनी जान गंवा बैठता है। हाथी जो है हथनी के लोभ में गड्ढे में गिर जाता है। ये सब तो एक एक इंद्रिय के वश में होकर भी अपनी जान गंवा देते हैं। तो जरा सोचिए, हम तो पांच पांच इंद्रियों की आसक्ति में डूबे हुए हैं, हमारा क्या हाल होगा? ज़रूरत है हम अपनी इन इंद्रियों को नियंत्रण में रखें। जितनी ज़रूरत है उतना ही इन इंद्रियों से हम काम लें। लोभ मोह माया से हम दूर रहें, तभी हम मन पर विजय प्राप्त कर सकते हैं।